Hi guys, quick recalling of molecular biology topics by mind map series में आप सबका स्वागत है। कॉन्सेप्ट मैप का ये सीरीज थर्टीन है जिसमें हम जानने वाले हैं most awaited topic DNA replication के एंजाइम्स के बारे में। तो इस सीरीज में हम जानेंगे डीएनए रेप्लिकेशन में कौन कौन से एंजाइम इन्वॉल्व होते हैं। तो जनरली जो एंजाइम इन्वॉल्व होते हैं वो यहाँ पे सारे लिस्टेड हैं, कौन कौन से हैं देखते हैं। पहला है डीएनए हेलिकेज, डीएनए हेलिकेज, दूसरा है सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन, तीसरा है डीएनए प्राइमेज, चौथा है DNA clamps, DNA polymerase, topoisomerase या DNA gyrase, okay, DNA ligase and enzymes to remove primers. तो एक एक करके सबका फंक्शन एक शॉर्ट में देख लेते हैं, फिर उसके बाद डिटेल में बात करेंगे इन सबके बारे में। तो यहाँ पे जो डीएनए हेलिकेज है, डीएनए हेलिकेज क्या काम करता है, सेपरेट करता है दो स्ट्रैंड को। डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट करने का काम जो होता है वो डीएनए हेलिकेज का होता है। इसी तरह जो सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स होते हैं, ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स होते हैं वो ऐसे प्रोटीन्स होते हैं कि एक बार जब हेलिकेज ने क्या किया, दोनों डीएनए स्ट्रैंड को सेपरेट कर दिया, तो अब वहाँ पे क्या है, बहुत, क्योंकि वो जो सेल है जहाँ पे ये सारी चीज़ें हो रही हैं वहाँ बहुत तरह के एंजाइम्स हैं, न्यूक्लिएज भी है जो न्यू, उसको न्यूक्लिक एसिड को डाइजेस्ट कर सकता है, प्रोटीएजेस हैं, न्यूक्लिएजेस हैं, बहुत सारे तरह के बाइंडिंग प्रोटीन्स हैं, जो लाइगेजेस भी हैं जो वापस से उनको क्या कर सकते हैं, वापस से जो हेलिकेज ने काम किया है अपना दोनों स्ट्रैंड को अलग करने का, उनको क्या कर सकते हैं, सब कचरा कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, सब कचरा कर सकते हैं, वापस से लाइगेज उनको क्या करेगा, जोड़ देगा। तो इसलिए यहाँ पे सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स का काम आता है। सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स क्या करते हैं, जहाँ भी हेलिकेज ने काम किया है, उन स्ट्रैंड को सेपरेट किया है, दोनों स्ट्रैंड को सेपरेट किया है, वहां जाके ये सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन जो होते हैं वो अटैच हो जाते हैं। इनको अटैच होने से क्या होता है, ये प्रोटेक्ट करते हैं उन डीएनए स्ट्रैंड को by the action of for action of nucleases. Prevent करते हैं किससे, न्यूक्लिएजेस से, लाइगेजेस से। ओके, सेकेंडरी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन बन, दोबारा से जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर उसी एक स्ट्रैंड में बनने से इन सबसे क्या करते हैं, रोकते हैं, प्रिवेंट करते हैं सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन। तीसरा होता है डीएनए प्राइमेज। डीएनए प्राइमेज का काम क्या काम होता है, डीएनए प्राइमेज का काम होता है शॉर्ट आरएनए पॉलीमर्स को, शॉर्ट आरएनए जो प्राइमे प्राइमर्स होते हैं उनको अटैच करना, ताकि वो जो है डीएनए सिंथेसिस को शुरू कर सके। तो प्राइमेज क्या करता है, प्राइमर्स को वहाँ पे अटैच करता है, जो ए डीएनए के स्ट्रैंड्स अलग अलग हुए हैं। डीएनए ये डीएनए क्लैंप क्या करता है, डीएनए क्लैंप जो होता है वो एक स्लाइडिंग क्लैंप होता है, वो क्या करता है, मूवमेंट प्रोवाइड करता है, प्रोसेसिविटी प्रोवाइड करता है। जो भी एंजाइम्स और जो भी बाइंडिंग प्रोटीन्स को फैक्टर्स होते हैं उनको एक साथ मूवमेंट प्रोवाइड करता है कि एक अलाइनमेंट में सारा जो प्रोसेस है रेप्लिकेशन का वो होता रहे। ऐसे ही डीएनए पॉलीमरेज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके बिना तो रेप्लिकेशन होगा ही नहीं, क्योंकि रेप्लिकेशन क्या है, एक तरह से पॉलीमराइजेशन है न्यूक्लिक एसिड्स का। तो ये डीएनए पॉलीमरेज क्या करेगा, जो भी डीएनए मॉलिक्यूल्स होंगे उनको एक एक करके एक एक करके क्या अटैच करता जाएगा एक साथ। वैसे ही फिर टोपोआइसोमरेसिस का काम आता है। टोपोआइसोमरेसिस क्या करते हैं, टोपोआइसोमरेसिस सुपर कॉइलिंग डिसाइड करते हैं कि कितना सुपर कॉइल होगा। अगर टेंशन आता है, टॉर्शन आता है रेप्लिकेशन करते टाइम, तो उसको रिलैक्स करना ये काम होता है टोपोआइसोमरेसिस का। उसके बाद जो है वो काम आएगा डीएनए लाइगेज। डीएनए लाइगेज क्या करता है, जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स बनते हैं डीएनए रेप्लिकेशन के टाइम उनको जोड़ता है। डीएनए लाइगेज का काम होता है कि डीएनए मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ता है। ओके, फिर प्राइमर्स क्या होते हैं, प्राइमर्स को रिमूव करने वाले जो हैं वो कुछ एंजाइम्स होते हैं जो यूज होते हैं। अब इतने एंजाइम जो है वो लिस्टेड हो गए यहाँ पे। अब एक एक करके हम इनको डिटेल में देखेंगे। तो पहला जो है वो डीएनए हेलिकेज है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो क्या है, ये डीएनए के दो स्ट्रैंड हैं और हेलिकेज ने क्या किया, इनको क्या कर दिया, अनजिप कर दिया एकदम, बिल्कुल ये चेन की तरह है कि चेन का वो एक स्ट्रैंड पकड़ा हमने और दोनों को अलग कर दिया। वैसे ही हेलिकेज क्या करता है, हेलिकेज क्या करता है, दोनों स्ट्रैंड्स को अलग करता है, हाइड्रोजन बॉन्ड्स को ब्रेक करता है। ओके, तो हेलिकेज का क्या है, हेलिकेज एक मोटर प्रोटीन है। क्या है, मोटर प्रोटीन। हम सब जानते हैं जो एंजाइम होते हैं वो प्रोटीन्स होते हैं, तो ये किस तरह का प्रोटीन है, मोटर प्रोटीन है। ओके, ये क्या करता है, यूज करता है एटीपी को, एटीपी को यूज करता है, एटीपी एनर्जी को यूज करता है और हाइड्रोलाइज करता है किसको, एच बॉन्ड्स को। जो डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स के बीच में जो बॉन्डिंग होती है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग ही तो होती है, तो ये उन्हीं बॉन्डिंग को हाइड्रोलाइज करके ब्रेक कर देता है और क्या करता है, अनवाइंड करता है डीएनए के डबल हेलिक्स को। क्या करता है, अनवाइंड करता है, ओपन करता है। तो आ, ये इसकी वजह से क्या होता है, अपने को अलग अलग डीएनए अलग अलग प्रोसेसेस लाइक रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, उनके लिए हमें सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए जो है वो अवेलेबल हो जाता है, क्योंकि दोनों स्ट्रैंड, इन दोनों स्ट्रैंड के डीएनए पे तो रेप्लिकेशन हो नहीं पाएगा, एक टेम्पलेट की तरह काम करेगा तो उसी के ऊपर रेप्लिकेशन होगा ना। तो इसके लिए ज़रूरी है कि ये हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूटे, और वो टूटते किसकी वजह से हैं? वो टूटते हैं डीएनए हेलिकेज एंजाइम की वजह से। अब अब बारी आती है सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स की। सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन, अब जैसा कि आप देख पा रहे हो कि जहां जहां भी हेलिकेज ने ब्रेकेज करा है, ब्रेक किया है हाइड्रोजन बॉन्ड्स को, जहां भी ब्रेक किया है वहां ये कुछ रेड रेड आके, ये रेड रेड से कुछ प्रोटीन्स आके बाइंड हुए हैं। क्यों बाइंड हुए हैं? हमने पहले ही फर्स्ट स्लाइड में डिस्कस किया था कि ये जो प्रोटीन्स होते हैं सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन, ये हेल्प करते हैं, प्रिवेंट करते हैं डीएनए के स्ट्रैंड को न्यूक्लियेजेस एंजाइम से बता, बचाने में, लाइगेजेस से वापस से ये एच बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं हो जाए, सेकेंडरी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन नहीं हो जाए, इससे बचाते हैं। तो एक बार देखते हैं ये क्या है, लिखा है single stranded strands are susceptible to degradation of forming secondary structure which can hinder the replication process. Okay, तो यही बात मैंने बोली कि ये डिग्रेडेशन से बचाते हैं, एंजाइम्स के डिग्रेडेशन से बचाते हैं, प्लस ये सेकेंडरी स्ट्रक्चर फॉर्मेशन से बचाते हैं। ओके, तो एसएसबी क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए से जाके बाइंड हो जाता है, बाइंड हो जाता है, और क्या बचाता है? ये डबल डबल हेलिक्स को डिग्रेड होने से बचाता है, न्यूक्लियस एंजाइम से डिग्रेड होने से बचाता है, और इन्हीं सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन्स के वजह से जो रेप्लिकेशन प्रोसेस है वो स्मूथली चल रही होती है। ओके, अब इसके बाद बारी आती है डीएनए प्राइमेज की। तो डीएनए प्राइमेज जो होती है, डीएनए प्राइमेज, डीएनए पॉलीमरेज जो होता है वो अकेले जो है वो न्यूक्लियोटाइड नहीं ऐड कर सकता है एक फ्री थ्री ओ एच ग्रुप पे। ओके, तो इनको चाहिए होता है, इनको चाहिए होता है एक फ्री थ्री ओ एच ग्रुप, इनको एक थ्री ओ एच ग्रुप फ्री चाहिए होता है थ्री प्राइम पोजीशन पे, जहां पे वो न्यूक्लियोटाइड ऐड कर पाए। तो ये थ्री प्राइम ओ एच ग्रुप कहाँ से मिलता है? ये मिलता है इन्हीं प्राइमर से, शॉर्ट प्राइमर से। तो ये शॉर्ट प्राइमर सिंथेसाइज कैसे होते हैं? ये शॉर्ट प्राइमर्स जो होते हैं वो सिंथेसाइज, ये आरएनए प्राइमर्स होते हैं, और ये सिंथेसाइज कैसे होते हैं? आरएनए पॉलीमरेज से। तो ये जो डीएनए प्राइमेज है ये एक तरह का आरएनए पॉलीमरेज है। क्या है? आरएनए पॉलीमरेज है, आरएनए पॉलीमरेज। तो ये क्या करता है, ये जो हमारा स्ट्रैंड है उसी के पास एक एक शॉर्ट आरएनए पॉलीमर क्रिएट करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्राइमर, आरएनए प्राइमर बोलते हैं। अब इस प्राइमर के पास एक free three O H three O H group होता है, एक थ्री डैश पोजीशन जो होती है उसकी थ्री प्राइम पोजीशन जो होती है वो फ्री होती है। अब जब ये पोजीशन फ्री होती है तो डीएनए पॉलीमरेज जो होता है यहीं से फिर वापस से अपना रेप्लिकेशन प्रोसेस स्टार्ट कर देता है। तो अपने को यहाँ पे ये याद रखना है कि जो डीएनए पॉलीमरेज होता है उसके पास एबिलिटी नहीं होती है कि वो खुद से ही डीएनए सिंथेसिस स्टार्ट कर दे, डीएनए न्यूक्लियोटाइड्स को ऐड कर, डीएनए को ऐड करना स्टार्ट कर दे। तो उसको क्या चाहिए होता है, उसको एक free free three prime position चाहिए होती है जहां OH ग्रुप ऐड हो, थ्री प्राइम पोजीशन उसको फ्री चाहिए होती है। तो ये थ्री प्राइम पोजीशन कौन देता है, आरएनए पॉलीमर, जिसको हम यहाँ पे डीएनए रेप्लिकेशन और आरएनए पॉलीमरेज, जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, डीएनए प्राइमेज बोलते हैं। अब ये डीएनए प्राइमेज का काम होता है कि ये आरएनए प्राइमर को वहाँ पे आ, बनाए, सिंथेसाइज करे उसके टेम्पलेट पे एक आरएनए प्राइमर सिंथेसाइज करे। उस प्राइमर के पास क्या होगा, three three prime OH group present होगा, थ्री प्राइम OH ग्रुप जो प्रेजेंट होगा, अब वहीं पे डीएनए पॉलीमरेज आके न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस जो है वो शुरू कर देगा, जो अटैचमेंट है, पॉलीमराइजेशन है डीएनए का, वो शुरू कर देगा और इस तरह से डीएनए सिंथेसिस होगी। तो डीएनए प्राइमेज का फंक्शन समझ गए। डीएनए प्राइमेज एक तरह के आरएनए पॉलीमर्स हैं जो कि क्या करते हैं, जो कि आरएनए प्राइमर सीक्वेंसेस का सिंथेसिस करते हैं along the template of single stranded DNA. अब ये जो डीएनए प्राइमेज है वो इसका स्ट्रक्चर कैसा है, तो इसके स्ट्रक्चर में चार डोमेन होते हैं। क्या होते हैं, चार डोमेन होते हैं। कौन कौन से, पहला है जिंक बाइंडिंग डोमेन, दूसरा है आरएनए पॉलीमरेज डोमेन, तीसरा है हेलिकल बंडल डोमेन और चौथा है डोमेन इंटरेक्शन। तो जिंक जिंक बाइंडिंग डोमेन जो होता है इसका, वो क्या करता है, स्टेबलाइज करता है स्ट्रक्चर को। क्या करता है, स्टेबलाइज करता है स्ट्रक्चर को। जो आरएनए पॉलीमरेज डोमेन है वो मेन डोमेन है डीएनए प्राइमेज का, क्योंकि यही वो डोमेन है जो आरएनए प्राइमेज का सिंथेसिस करता है। क्या करता है, यही वो डोमेन है जिसके पास कैटालिटिक एक्टिविटी होती है आरएनए प्राइमर को सिंथेसाइज करने का। अब इसके बाद जो आता है Helical bundle domain. Helical bundle domain क्या करता है, डीएनए जी या फिर अदर जो भी कंपोनेंट जो हैं रेप्लिकेशन मशीनरी में यूज होते हैं, जितने भी फैक्टर यूज होते हैं उनको इंटरेक्ट करने में ये हेल्प करता है प्राइमेज से। इसके बाद आता है डोमेन इंटरेक्शन। ये क्या करता है, ये भी बाकी के जो लोडर्स होते हैं, लोडर्स होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, उनको अटैच करने में ये हेल्प करता है। तो ये डोमेन समझ में आ गए प्राइमर्स के। तो अगर यूकैरियोटिक डीएनए प्राइमेज को देखा जाए, अभी ये इकोलाई डीएनए प्राइमेज था जो कि प्रोकैरियोटिक था, इसको हम डीएनए जी भी बोलते हैं। ऐसे ही अगर यूकैरियोटिक डीएनए प्राइमेज का स्ट्रक्चर देखा जाए तो यहाँ चार सब यूनिट हैं। अब इन चार सब यूनिट का नाम क्या है, P forty nine, P fifty eight, P one eighty, P seventy या कहीं कहीं पी एटी सिक्स। ये चेंज होते रहते हैं, स्पीसीज टू स्पीसीज चेंज होते रहते हैं। तो जनरल जो स्ट्रक्चर होता है वो ऐसा होता है जिसमें पी फोर्टी नाइन जो है वो कैटालिटिक सब यूनिट है। इसी का काम होता है आरएनए प्राइमर का सिंथेसिस करना। अब जो पी फिफ्टी है, एट है, वो एसेसरी सब यूनिट है, मतलब वो एसेसरी प्रोटीन्स और एसेसरी फैक्टर्स के साथ इंटरेक्ट करेगी। ये पी वन एटी जो है वो डीएनए पॉलीमरेज के साथ कैटालिटिक सब यूनिट बनाती है, और ये जो है पी सेवेंटी और पी एटी सिक्स ये फॉस्फोराइलेटेड रेगुलेटरी सब यूनिट है। इसी की वजह से डिसाइड होगा कि ये डीएनए प्राइमेज कब एक्टिव होगा और कब इनएक्टिव होगा। अब इसके बाद बारी आती है डीएनए स्लाइडिंग क्लैंप्स की। ओके, तो डीएनए स्लाइडिंग क्लैंप क्या है, इसको हम DNA sliding clamp, clamp loader या प्रोसेसिविटी क्लैंप भी बोलते हैं, और ये एक तरह का प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है, प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है। और इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है to load the sliding clamp on to the DNA. क्या काम होता है, स्लाइडिंग क्लैंप को डीएनए पे लोड करना। इसलिए अब ये स्लाइडिंग क्लैंप क्या होता है, ये होता है ring shape protein. Ring shape protein होता है जो डीएनए के अराउंड प्रोसेसिविटी प्रोवाइड करता है। क्या करता है, डीएनए के अराउंड प्रोसेसिविटी प्रोवाइड करता है। It lead the DNA polymerase to the template strand and preventing the polymerase from falling during replication. तो ये स्लाइडिंग कैम्प पहला तो ये प्रोसेसिविटी प्रोवाइड कराता है, प्लस ये डीएनए पॉलीमरेज को एक स्पेस प्रोवाइड कराता है जहाँ पे वो आके अटैच हो और स्टेबलाइज रहे। तो ये तीन तरह के स्लाइडिंग कैम्प्स हैं। ये रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है। इको, ये इकोलाई के लिए है, ये टी फोर फेज के लिए है, और ये यूकैरियोटिक स्लाइडिंग कैम्प है।
अब डीएनए पॉलीमरेजेस देख लेते हैं प्रोकैरियोट्स में कितने तरह के होते हैं। तो प्रोकैरियोट में अगर ई कोलाई का एग्जांपल लिया जाए तो पांच तरह के डीएनए पॉलीमरेज होते हैं, one, two, three, four and five. तो डीएनए पॉलीमरेज वन जो है उसका काम होता है आरएनए प्राइमर को रिमूवल। एक बार जो रेप्लिकेशन हो जाएगा तो वहाँ आरएनए प्राइमर की कोई ज़रूरत नहीं होगी, नहीं बची ज़रूरत तो क्या करना है, लात मार के भगा देना। तो डीएनए पॉलीमरेज वन का यही काम होता है कि वो आरएनए प्राइमर्स को रिमूव करे, लात मार के भगा दे। फिर उसके बाद ये जो है डीएनए पॉलीमरेज टू, इसका काम क्या है, डीएनए रिपेयर का है। जो मेन डीएनए पॉलीमरेज है जो रेप्लिकेशन में इन्वॉल्व होती है, प्रोकैरियोटिक रेप्लिकेशन में इन्वॉल्व होती है, वो है DNA polymerase three. DNA polymerase three का काम है डीएनए रेप्लिकेशन में इन्वॉल्व होना। जो फोर और फाइव है ये वापस से डीएनए रिपेयर में काम आते हैं, डीएनए रिपेयर में काम आते हैं, ट्रांसलेशन सिंथेसिस में काम आते हैं। तो अब ये याद हो गया होगा, डीएनए डीएनए पॉलीमरेज फर्स्ट का काम होता है आरएनए प्राइमर को लात मार के भगा देना, ठीक। दूसरा जो होता है आरएनए पॉलीमरेज टू, उसका टू, फोर और फाइव इनका काम होता है डीएनए रिपेयर में, ट्रांसलेशन सिंथेसिस में। और जो थ्री है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट, जो कि डीएनए पॉलीमरेज में, डीएनए पॉलीमरेज जो है वो डीएनए रेप्लिकेशन में काम आता है। अब इसके बाद बात आती है कि इनका स्ट्रक्चर कैसा है, कौन कौन से सब यूनिट हैं। तो पहले तो जो आ, हम दो एंजाइम्स को यहाँ पे देखेंगे, डीएनए पॉलीमरेज वन और डीएनए पॉलीमरेज थ्री। जो वन है, वन है इसको हम ये भी बोलते हैं कॉरेनबर्ग एंजाइम। क्या बोलते हैं? कॉरेनबर्ग एंजाइम। हाँ, तो कहाँ थे हम कि ये जो यूकैरियोटिक डीएनए पॉलीमरेज होता है इसको हम बोलते, ये भी बोलते हैं कॉरेनबर्ग एंजाइम। डीएनए पॉलीमरेज वन के अलावा इन्हें कॉरेनबर्ग एंजाइम बोलते हैं। इनके टू फ्रेगमेंट होते हैं। अगर हम इनको किसी प्रोटीएज एंजाइम से क्लीव करें, ट्रीट करें किसी प्रोटीएज एंजाइम से, तो ये जो पॉलीमरेज होते हैं वो दो फ्रेगमेंट में डिवाइड होते हैं। कौन से? एक एन फ्रेगमेंट और एक सी फ्रेगमेंट। एन फ्रेगमेंट जो होता है वो स्मॉल होता है और लार्ज फ्रेगमेंट जो होता है वो सी होता है, सी फ्रेगमेंट। तो जो स्मॉल फ्रेगमेंट होता है उसके पास एक्सोन्यूक्लियस हो, एक्टिविटी होती है five prime to three prime. जो लार्ज फ्रेगमेंट होता है इसको हम क्लीनो फ्रेगमेंट भी बोलते हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन आते हैं क्लीनो फ्रेगमेंट्स के बारे में, कॉरेनबर्ग एंजाइम्स के बारे में एमसीक्यू में। तो ये याद रखना है कि डीएनए पॉलीमरेज वन या कॉरनबर्ग जो एंजाइम है उसका जो लार्ज सी फ्रेगमेंट है उसको हम क्लीनो फ्रेगमेंट बोलते हैं। और इस क्लीनो फ्रेगमेंट के पास दो एक्टिविटी होती है। पहली एक्टिविटी होती है पॉलीमरेज एक्टिविटी जो कि फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम है, और दूसरी होती है three prime to five prime exonuclease activity. क्या है? पहला है five prime to three prime polymerase activity और दूसरा है three prime to five prime exonuclease activity. ऐसे ही जब हम डीएनए पॉलीमरेज थ्री को देखते हैं तो ये एक तरह से होलो एंजाइम है। होलो एंजाइम है मतलब बहुत सारे सब यूनिट्स हैं और हर सब यूनिट्स के अलग अलग फंक्शन हैं। तो यहाँ पे टेन सब यूनिट्स हैं। कौन कौन से? Alpha, epsilon, theta, tau, gamma, delta, delta prime, psi, psi और बीटा। ओके, तो इतने जो हैं इनके सब यूनिट्स हैं। अब इसमें तीन मेन है, कौन से? अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा। अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा ये मिलके क्या बनाते हैं? ये मिलके डीएनए पॉलीमरेज का कोर बनाते हैं। अब इस कोर के पास ही जो है वो पॉलीमरेज एक्टिविटी होती है, प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी होती है और प्रोसेसिविटी भी होती है। अब अल्फा जो है, अल्फा के पास five to three prime polymerase activity है, three prime to five prime क्या है? एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी है। और ऐसे ही अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा तीन है ना, तो अल्फा का पॉलीमरेज एक्सोन्यूक्लियस एक्टिविटी, एप्सिलॉन का थ्री प्राइम टू फाइव प्राइम वापस से exonuclease activity proof reading, theta जो है, थीटा के पास जो है वो प्रोसेसिविटी फैक्टर होता है, प्रोसेसिविटी फैक्टर, और बीटा जो है वो स्लाइडिंग क्लैम्प। हम पीछे डीएनए क्लैम्प प्रोटीन्स पढ़े थे, तो वो बीटा जो, जो है वो वही प्रोसेस करता है क्लैम्प यूनिट्स को, और ये प्रोसेसिविटी फैक्टर जो है थीटा और बीटा मिलके प्रोसेस करते हैं रेप्लिकेशन में। तो जनरली ये देखना है कि कॉरनबर्ग जो एंजाइम है उसका जो लार्ज सी फ्रेगमेंट है वो क्लीनो फ्रेगमेंट है, उसके पास polymerase three five prime to three prime और exonuclease three prime to five prime है। ऐसे ही इसके पास दस, दस सब यूनिट हैं पॉलीमरेज थ्री के पास, और उन दस में जो तीन है मेन अल्फा, एप्सिलॉन और थीटा जो कि कोर बनाते हैं। अल्फा जो है वो five prime to three prime polymerase activity और three prime to five prime exonuclease activity देती है। Epsilon exonuclease activity three prime to five prime, theta processivity factor देता है और बी, बीटा जो है वो स्लाइडिंग क्लैंप की तरह काम करता है। ये एक तरह से इनका रिप्रेजेंटेशन है पूरा, जो ये जो डीएनए पॉलीमरेज थ्री है उसका जो है रिप्रेजेंटेशन है, जितने सब यूनिट्स हैं उनके लिए।
अब हम बात करेंगे डीएनए पॉलीमरेज यूकैरियोट्स में। तो डीएनए पॉलीमरेज जो यूकैरियोट्स में होते हैं उनके होते हैं पांच सब यूनिट्स। कितने होते हैं? सॉरी, पांच तरह के डीएनए पॉलीमरेज जो होते हैं वो यूकैरियोट्स में होते हैं। कौन कौन से? DNA polymerase alpha, DNA polymerase beta, DNA polymerase gamma, DNA polymerase delta and DNA polymerase epsilon. Okay, तो जो अल्फा होता है, डीएनए पॉलीमरेज अल्फा होता है, इसका काम होता है आरएनए प्राइमर्स को सिंथेसाइज करना। और दूसरा जो काम होता है डीएनए सिंथेसिस का, क्योंकि आरएनए प्राइमर्स को सिंथेसाइज कर रहा है तो पहली बात हो गई कि ये डीएनए सिंथेसिस में इनिशिएशन में इन्वॉल्व होगा, क्योंकि पहला स्टेप तो आरएनए प्राइमर फॉर्मेशन ही है, उसके बाद ही डीएनए पॉलीमरेज को प्रोसेस करती है। तो इसका काम हो गया कि पहले आरएनए प्राइमर सिंथेसिस, और आरएनए प्राइमर सिंथेसिस कर रहा है तो ये डीएनए इनिशिएशन में इन्वॉल्व होगा, प्लस ये लैगिंग स्ट्रैंड्स के भी इनिशिएशन में इन्वॉल्व होगा। अब इसके बाद जो बीटा पॉलीमरेज है वो रिपेयर रिपेयर डीएनए रिपेयर करती है डीएनए को। गामा जो है वो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए में डीएनए रेप्लिकेशन के काम आती है। ये याद रखना बहुत ज़रूरी है। जो गामा डीएनए पॉलीमरेज है, डीएनए पॉलीमरेज गामा, वो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के रेप्लिकेशन में काम आती है। ऐसे ही जो डेल्टा है वो लीडिंग स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करती है और डीएनए में जो गैप्स है उनको फिल करती है। अगर एक बार जब आरएनए रिमूवल हो जाता है, आरएनए रिमूव हो जाते हैं, तो जो डीएनए के बीच में गैप आए होते हैं, आरएनए प्राइमर्स जो हैं रिमूव हो जाते हैं, तो डीएनए के बीच में जो गैप आए होते हैं उनको फिल करने का काम जो होता है वो होता है डीएनए पॉलीमरेज डेल्टा का। और इसके अलावा ये लीडिंग स्ट्रैंड को सिंथेसाइज करता है। इसके बाद जो बात आती है एप्सिलॉन, एप्सिलॉन का जो काम होता है वो डीएनए रिपेयर में होता है। क्या है? डीएनए रिपेयर में होता है। तो बात करेंगे हम डीएनए लाइगेज की। तो डीएनए लाइगेज जो है वो दो तरह के होते हैं, एटीपी डिपेंडेंट और एनएडी प्लस डिपेंडेंट। तो जब भी दो डी डीएनए के बीच में जो लाइगेशन होता है, जो लाइगेशन होता है डीएनए के मॉलिक्यूल्स के बीच में, तो ये क्या है, बॉन्ड फॉर्मेशन से ही होगा। अब ये जो बॉन्ड फॉर्मेशन होगा तो उसके लिए एनर्जी की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो एनर्जी की जो ज़रूरत पड़ती है उसी की वजह से ये जो डीएनए होते हैं वो डिपेंडेंट होते हैं या तो एटीपी पे या एनएडी पे। ओके, तो एटीपी डिपेंडेंट में कौन कौन से हैं? Bacteriophage T seven, bacteriophage T four और मैमल्स के जो भी डीएनए लाइगेज वन टू थ्री फोर हैं वो एटीपी डिपेंडेंट है। मतलब कि जो वायरसेस, बैक्टीरियोफेज वायरसेस के डीएनए लाइगेज हैं वो एटीपी डिपेंडेंट हैं, और जो मैमल्स के लाइगेज वन टू थ्री फोर हैं वो एटीपी डिपेंडेंट हैं। इसके अलावा अगर ई कोलाई और टैक डीएनए लाइगेज की बात की जाए तो ये दोनों जो है वो एनएडी डिपेंडेंट हैं।
अगर यूकैरियोटिक डीएनए लाइगेज की बात की जाए तो हमने अभी मैमल्स में पढ़ा कि मैमल्स में चार तरह के डीएनए लाइगेज होता है, वन टू थ्री फोर। तो डीएनए लाइगेज वन जो होता है वो नेसेंट डीएनए को लाइगेट करता है और जो लैगिंग स्ट्रैंड होती हैं उनको अटैच करता है। तो जनरली ये क्या करता है, फिल करता है ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स के बीच के गैप को। डीएनए लाइगेज टू कहाँ होता है, वो डीएनए रिपेयर पाथवे में इन्वॉल्व होगा। जहाँ भी रिपेयर करने के लिए डीएनए मॉलिक्यूल्स ब्रेक हुए होंगे और वापस से रिपेयर की ज़रूरत होगी, वहाँ पे डीएनए लाइगेज इन्वॉल्व होगा। ऐसे ही डीएनए लाइगेज थ्री कहाँ इन्वॉल्व होगा, न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर में। और डीएनए लाइगेज फोर ये कहाँ रिपेयर होगा, ये भी जो है ये भी कहाँ इन्वॉल्व होगा, ये भी रिपेयर पाथवे में होगा। कहाँ होगा, नॉन होमोलॉगस एंड जॉइनिंग। कहाँ, नॉन होमोलॉगस एंड जॉइनिंग। तो याद क्या रखना है, डीएनए लाइगेज वन जो है ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स यानी डीएनए रेप्लिकेशन में इन्वॉल्व है, टू जो है वो डीएनए रिपेयर में इन्वॉल्व है, थ्री जो है वो वो भी डीएनए रिपेयर और फोर वो भी डीएनए रिपेयर, लेकिन थ्री जो है वो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर में है और डीएनए फोर जो है वो नॉन होमोलोगस एंड जॉइनिंग में इन्वॉल्व होता है। तो इस तरह से जितने एंजाइम थे, जो भी इन्वॉल्वमेंट थी जितने एंजाइम्स की डीएनए रेप्लिकेशन में, वो कंप्लीट हो गया है। आप लोग इसको नोट कर सकते हो। तो ये बेनिफिशियल होगा एक तरह से, सारा की सारा एक ही जगह सारे एंजाइम्स के बारे में पढ़ लिया। अब हमको पहले से ही पता है कि जो आगे डीएनए रेप्लिकेशन हम पढ़ने जाएंगे उसमें कब कौन सा एंजाइम आ रहा है, तो हमको कंफ्यूज नहीं होना पड़ेगा कि इसका क्या फंक्शन था, इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं। हालांकि जब भी वो भी पढ़ेंगे पूरा डीएनए रेप्लिकेशन तब भी एक बार इसको रिवाइज करेंगे कि कैसे क्या वर्क कर रहा है। बट अभी एक बार में सब हमने जान लिया कि कौन सा एंजाइम का क्या सब यूनिट है, किसका क्या फंक्शन है। एक बार में सब जान लेने से क्या है ना कि पहले से ही हम थोड़ा बहुत बैकग्राउंड जानते रहेंगे, तो जब डीएनए रेप्लिकेशन वापस से रिवाइज करेंगे नेक्स्ट सेशन में तो बहुत इजीली वो सारा कुछ जो है वो ग्रैब हो जाएगा। तो यहाँ हमने डीएनए लाइगेजेस, हेलिकेजेस, पॉलीमरेजेस, इन सब के बारे में, सिंगल स्ट्रैंड बाइंडिंग प्रोटीन सब के बारे में थोड़ा थोड़ा सबके बारे में जान लिया। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में जिसमें हम बात करेंगे डीएनए रेप्लिकेशन के लिए। तब तक के लिए रिवाइज करते रहिए और थैंक यू फॉर वॉचिंग।